2022 विधानसभा चुनाव की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। सभी पार्टियाँ अपनी अपनी नींव मजबूत करने पर जुटी हुई हैं और अलग अलग वर्ग को साधने में जुटी हुई हैं। सभी पार्टियाँ प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन कर रही हैं। ऐसे में सपा ने व्यापारी सम्मेलन भी किया है कल, और ऐसे में सबसे अहम मुद्दा होता है कि व्यापारी किस तरफ जाएगा और व्यापारी की समस्याएँ क्या हैं, उनकी मांगें क्या हैं। इस पर ज़्यादा बात करने के लिए अभी हमारे साथ ADARSH VYAPAAR MANDAL के अध्यक्ष SanjayGupta जी मौजूद हैं। हम उनसे जानते हैं कि व्यापारी की क्या राय है 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Prime tv में।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले जानना चाहूँगा कि व्यापारियों की क्या मांगे हैं, व्यापारी 2022 विधानसभा चुनाव को किस तरीके से देखते हैं?
जिस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज ने विधानसभा चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं, ठीक उसी प्रकार से प्रदेश के व्यापारी समाज ने और Uttar Pradesh ADARSH VYAPAAR MANDAL ने 2022 में व्यापारियों के वोट से ही सरकार बने, इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। संगठन ने अपने सत्रहवें स्थापना दिवस के मौके पर 24 अगस्त को प्रदेश की राजधानी लखनऊ से एक व्यापारी स्वाभिमान जागरूकता एवं संकल्प अभियान शुरू किया है, जिसके तहत हम लोग एक संकल्प की बैठकें कर रहे हैं। व्यापारी समाज हिंदुस्तान का सबसे बड़ा जो वोट बैंक है वो व्यापारी है। पॉलिटिकल पार्टीज बहुत साजिश के तहत सुनियोजित तरीके से हम सभी को, समाज के सभी वर्गों को, हिंदू, मुस्लिम, बनिया, ब्राह्मण, ठाकुर, यादव, जाटव, खत्री, सिंधी, पंजाबी में बांट रहा है। ADARSH VYAPAAR MANDAL ने यह तय किया है कि हम लोग पूरे प्रदेश में दौरे करेंगे। अभी हमने पिछले हफ्ते हरदोई में किया है, इसके पहले सीतापुर में किया है। ADARSH VYAPAAR MANDAL पूरे प्रदेश में दौरे करके व्यापारियों को इस बात के लिए जागरूक करेगा कि इस चुनाव में हम लोगों को जाति और धर्म के खांचे में नहीं बंटना है, हमको व्यापारी बनकर के वोट देना है, व्यापारी की सोच के साथ वोट देना है। और यदि हम लोग ये करने में कामयाब हो गए, जो हम लोग निश्चित रूप से होंगे, तो आप यकीन जानिए कि अब की जो सरकार बनेगी वो व्यापारियों के वोट से ही बनेगी। अब की विधानसभा चुनाव में प्रदेश का व्यापारी गेम चेंजर होगा।
सर, आप सबसे बड़ा सवाल ये है कि मुद्दे कौन-कौन से हैं, किन-किन मुद्दों पर व्यापारी अपना कीमती वोट देगा?
व्यापारी अब की विकास की बात, जीएसटी की हम लोग को जो समस्या है, कॉमर्शियल हाउस टैक्स पाँच गुना है, वो हमारी समस्या है। व्यापारियों की सुरक्षा का विषय भी है। साथ ही साथ कोविड के बाद से व्यापारियों के सामने अनेक प्रकार की आर्थिक चुनौतियाँ हैं। हमको बैंक की किस्तें देनी पड़ रही हैं, कोई उसमें छूट नहीं मिली। हमें बंद दुकानों का किराया, बंद गोदामों का किराया देना पड़ा, उसमें कोई छूट नहीं मिली। बंद दुकानों के बिजली के बिल का भुगतान करना पड़ा। ADARSH VYAPAAR MANDAL ने मुख्यमंत्री जी से मिलकर हम लोगों ने उनको छः सूत्री ज्ञापन दिया था, अलग अलग पत्र दिए थे। उसमें हम लोगों ने यह कहा था कि जिन व्यापारियों की कोविड से मृत्यु हो गई है उनको जीएसटी विभाग द्वारा दुर्घटना बीमा योजना का दायरा बढ़ाते हुए दस लाख रुपए की सहायता राशि दी जाए उनके परिजनों को। साथ ही साथ जिस तरीके से समाज के अन्य वर्गों में जो लोग सरकारी कर्मचारी या दूसरे क्षेत्र के लोग हैं जिनकी कोविड में मृत्यु हो गई, उनके परिजनों को सरकार ने पचास पचास लाख रुपए की भी सहायता राशि कई जगह पर दी है।
जो लोग आवश्यक वस्तुओं के व्यापारी हैं वो सरकार के कहने पर दुकानें खोले थे। ऐसे व्यापारी जिनकी आवश्यक वस्तुओं की दुकानें थी और कोविड से प्रभावित होकर के उनकी मृत्यु हुई है, उनके परिजनों को 50 लाख रुपए का मुआवजा मिले। साथ ही साथ जितनी भी सरकारी वसूली है वो सब शिथिल की जाए, कॉमर्शियल हाउस टैक्स बाकी होने पर हमारी दुकानें सील की गई। ये सब चीज़ें बहुत चुभने वाली हैं और हम सब लोग इन विषयों को रखेंगे। साथ ही साथ ADARSH VYAPAAR MANDAL मुहिम ये भी चला रहा है कि इस बार पॉलिटिकल पार्टियों के एजेंडे को बदलना है। ये जो धर्म और जात के एजेंडे को लेकर चलते सभी पार्टियां, इनके एजेंडे को बदलना है। अब की व्यापारी और जनता जागरूक है। हम चिकित्सा, शिक्षा और रोजगार इन विषयों को ज़्यादा गंभीरता से प्राथमिकता देंगे। सड़क, बिजली, पानी, इन विषयों को ज़्यादा गंभीरता से प्राथमिकता देंगे, ना कि जाति और धर्म को हम लोग प्राथमिकता।
सर, कुल मिला के कहा जा सकता है कि इस बार जनता और व्यापारी काम पर वोट देंगे, ना कि जातिवाद या किसी अन्य मुद्दे पर।
निश्चित रूप से इस चुनाव में भी और आगे पॉलिटिकल पार्टीज की राजनीति करने की दिशा बदल दी जाए, ऐसी व्यवस्था इस चुनाव में ADARSH VYAPAAR MANDAL करेगा।
सर, जो मौजूदा सरकार चल रही है, इससे व्यापारी कितना ज़्यादा संतुष्ट है या 2022 में परिवर्तन व्यापारी चाहते हैं?
देखिए, कुछ जगहों पर सरकार ने अच्छा काम किया है, संगठन उसकी सराहना करता है, मुख्यमंत्री को धन्यवाद ज्ञापित करता है। लेकिन अनेक ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर व्यापारियों के लिए सरकार बहुत ज़्यादा कर सकती थी। व्यापारी कल्याण बोर्ड बना, उसकी हमको लगता है कि 10 बैठकें पूरी नहीं हुई होंगी। तो ऐसी स्थिति में व्यापारियों के लिए जितना ज़्यादा और काम हो सकता था वो काम नहीं हुआ। हम लोगों को इसका कहीं ना कहीं दुख है।
सर, कल सपा ने व्यापारी वर्ग सम्मेलन किया जिसमें कई व्यापारियों को जोड़ा भी गया और उन्होंने ये भी कहा कि जो व्यापारियों की मांगे हैं उनको वो अपने मैनिफेस्टो में शामिल करेंगे, तो इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, चुनाव का समय आ गया है। सभी दल अपने अपने हिसाब से सभी वर्ग के लोगों को लुभाने का काम करेंगे। व्यापारी समाज बहुत पैनी निगाह से सभी को देख रहा है। हम लोगों ने बसपा की सरकार भी देखी, हमने सपा की सरकार भी देखी और हमने भाजपा की सरकार भी देखी है। कांग्रेस की तो मान के चलिए 20-25 साल से नहीं है, वो एक अलग विषय है। अब की पुरानी कार्यशैली, वर्तमान कार्यशैली, किए हुए वादों को निभाने के परंपरा, इन सभी चीज़ों को हम लोग ध्यान में रखेंगे। मैनिफेस्टो में लिखना और मैनिफेस्टो का पालन करना दोनों अलग-अलग विषय हैं, लेकिन हम लोग वोट देते समय ये बात ध्यान रखेंगे कि कौन अपने वायदे का कितना पाबंद है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर Prime tv से बात करने के लिए। ये हमारे साथ बात करने के लिए ADARSH VYAPAAR MANDAL के अध्यक्ष SanjayGupta जी थे, जिनका साफ तौर पर कहना है इस बार जनता जागरूक है, व्यापारी जागरूक है, व्यापारी एक आम मुद्दों पर वोट देगा, काम पर वोट देगा, ना कि जाति और धर्म पर वोट देगा। ऐसे में सर ने बताया कि तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिन पर व्यापारी वोट देगा। पार्टियां चुनाव के समय तमाम तरीके के वादे करती हैं, अपने मैनिफेस्टो में मांगों को शामिल करती हैं, लेकिन वो वादे पूरे नहीं होते हैं। तो इस बार व्यापारी इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपना कीमती वोट देगा। Ashwini Trivedi, Prime TV, Lucknow.
Ayodhya में।